नमस्कार मित्रों, सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Swara Unacademy Classes पर। यहाँ हम बात करेंगे UP UMS SAIFAI CPNET 2024 को लेकर। इसमें ANM, GNM और बी फार्मा के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है, यानी आप अगर ये फॉर्म परीक्षा के माध्यम से इन सभी सब्जेक्ट्स में, कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो ये आपके लिए प्रवेश परीक्षा आयोजित कराता है, जो कि Uttar Pradesh university of medical sciences Saifai Etawah के नाम से ये जाना जाता है। तो आइए इसी के बारे में बात करते हैं कि कब तक ये फॉर्म रिलीज़ हो। देखिए, ये इस नाम से आता है फॉर्म, उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय सैफई इटावा। तो ये इसका लोगो है, यही इसका फॉर्म है। आइए इसकी डिटेल को समझते हैं। देखिए, इस फॉर्म के तहत जो, अ, सूचनाएं होती हैं, कौन-कौन से कोर्सेज होते हैं, तो उनको आप देख सकते हैं कि फार्मेसी में बी फार्मा आपको मिलेगा। इसमें टोटल 60 सीटें होती हैं। 10+2 में आपको जो है पीसीबी जो है और या फिर पीसीएम से आप इंटर हो तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसी तरीके से जीएनएम के लिए होता है, तो ये 3 साल का होता है, 60 सीटें आपको यहाँ पर मिलेंगी और यहाँ भी वही क्वालिफिकेशन जो एज यूजुअली सब कहीं क्वालिफिकेशन आपकी रहती है जीएनएम की, वो रहेगी। और उसके बाद यहाँ पर आ जाइए आप नीचे ANM। ANM के लिए केवल महिलाओं के लिए है और वो जीएनएम जो है महिला और पुरुष दोनों के लिए है। तो यहाँ पर, अ, जो है आर्ट साइड का भी कैंडिडेट अगर है तो फॉर्म को एएनएम में अप्लाई कर सकता है। जो है यहाँ पर उसे 50 सीट्स यहाँ पर मिलेंगी। तो ये दोनों 60-60 सीटें हो गई, वो 50 सीट्स हो गई। क्लियर आप समझ गए होंगे। अपॉर्चुनिटी और बाकी चीज़ों के बारे में ही, अ, बताते हैं। तो ये जो फॉर्म आता है इसके तहत टोटल जो सीट्स बनती हैं वो 170 सीट्स बनती हैं। क्लियर आप समझ गए होंगे इस चीज़ को। काफ़ी लोग इसका इंतज़ार भी करते हैं कि इस, अ, जो है सीपी नेट का फॉर्म आए। ये फॉर्म का जो नाम रहता है, कुछ लोग नाम, अ, भी रखते हैं, तो ये सीपी नेट के नाम से जाना जाता है। ये सीपी नेट आएगा, इसको लिखा होगा 2024, ये इसका फॉ-, फॉर्म का नाम होता है। इसमें जो आवेदन शुल्क होती है वो 3000 रुपये होती है। कितनी? जो है 3000 रुपये इस फॉर्म की जो है फीस होती है। और एस सी एस टी के लिए 2000 रुपये होती है। तो ये फॉर्म की फ़ीस आपके लिए रही। जो इसका एग्ज़ाम होता है, जो इसका एग्ज़ाम होता है वो पेपर 1 होता है, तो उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी आती है। अगर मैथ्स है तो मैथ्स, ये इतने इतने क्वेश्चंस आते हैं। और अगर आप पेपर सेकंड जो एएनएम के लिए आप देंगे उसके लिए ये पर्टिकुलर रहता है, 20-20 और 60 क्वेश्चंस रहते हैं। ये जो ऊपर का सेक्शन जो पेपर 1 है, जो ये पेपर 1 है, इसमें आपको बी फार्मा और जीएनएम या आप एएनएम भर रहे हैं तो साइंस के स्टूडेंट्स हैं, अगर साइंस के स्टूडेंट्स हैं तो आपको ये वाला देना पड़ेगा, अगर अदर देन साइंस हैं तो आपको ये देना पड़ेगा। तो दोनों में से आप जिस साइड से होते हैं, 10+2 जिससे करते हैं, उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर एग्ज़ाम देना होता है।
वही चीज़ यहाँ पर एलिजिबिलिटी के तौर पर भी चीज़ें समझाई गई कि पी सी बी ई होना चाहिए और पी सी एम ई होना चाहिए, तो आप ये तीनों कोर्सेज भर सकते हैं। और अगर आप आर्ट साइड से, कॉमर्स से हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ एएनएम और जीएनएम भी भर सकते हैं, बी फार्मा आप नहीं भर सकते। लेकिन इसमें हेल्थ केयर साइंसेस और वोकेशनल स्टडीज़ आपके पास जीएनएम के लिए होनी चाहिए, उसके लिए पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स जो है यहाँ पर बताए गए हैं। अब यहाँ पर जो प्रशिक्षण शुल्क है, यानी जो आपको को पूरे कोर्स की फ़ीस देनी होती है वो देख लीजिए। अगर आप हॉस्टल नहीं लेते और आप नर्सिंग और फार्मेसी करते हैं तो आपको डिग्री पाठ्यक्रम जैसे बी फार्मा है तो उसके लिए उनतीस हज़ार पाँच सौ देना पड़ेगा। जैसे डिप्लोमा फॉर्म जीएनएम है और एएनएम है तो पच्चीस हज़ार रुपये आपको वार्षिक देने होंगे सालाना। अगर आप हॉस्टल, हॉस्टल लेते हैं तो आपको वही हॉस्टल का चार्जेस जो है यहाँ पर वो बढ़ जाता है, यानी हॉस्टल का जो चार्ज होगा वो आपका बढ़ जाएगा। हॉस्टल का जो चार्ज है वो है यहाँ पर अड़तालीस सौ रुपये सालाना है, वही चार्जेस आपके यहाँ पर बढ़ जाएंगे। क्लियर? यानी हॉस्टल के साथ अगर आप लेंगे तो चौंतीस हज़ार तीन सौ, और अगर आप जीएनएम करेंगे, अगर आप जीएनएम करते हैं, ये जीएनएम के लिए है और ये बी फार्मा के लिए है, तो ये बी फार्मा के हो गया, ये जीएनएम के लिए हो गया, तो वही चौंतीस हज़ार तीन सौ और वहाँ उनतीस हज़ार आठ सौ आपको देने होंगे। तो पूरी डिटेल आप समझ गए होंगे कि ये फीस स्ट्रक्चर हो गया इसका कि उनतीस हज़ार हॉस्टल्स ना लेने वालों के लिए और यहाँ पर हॉस्टल लेने वालों के लिए चौंतीस हज़ार तीन सौ, और यहाँ पर डिप्लोमा पाठ्यक्रम के लिए यानी जीएनएम और एएनएम के लिए पच्चीस हज़ार और हॉस्टल ले लेंगे आप तो उनतीस हज़ार आठ सौ देने होंगे। और यहाँ पर पेपर वन और पेपर टू का जो है कि बी फार्मा और जीएनएम और एएनएम कौन से कैंडिडेट भरेंगे उनकी डिटेल यहाँ दे देगी, पी सी बी ई और पी सी एम ई, यानी फिजि ई इसका मतलब यहाँ पर इंग्लिश से रिलेटेड है। ये फॉर्म कब आता है तो इसकी डिटेल आप देख लीजिए। फॉर्म जो है पिछले साल भी ये सत्ताईस जून को आया था। कब आया था? सत्ताईस जून को। तो इसी के आसपास इस साल भी आएगा, लगभग ये जून के एंड में ही फॉर्म आता है। तो जैसे ही ये डिक्लेयर होगा हम आपको बताएंगे। देखिए ये इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन डेट होती है और ये देखिए ये सत्ताईस तारीख पिछले साल थी, सत्रह तक भरा गया था और फिर उसके बाद तीस सात को यानी करीब दस पंद्रह दिन बाद ही एग्ज़ाम इसका कंडक्ट हो गया था। तो क्लियर है, तो उम्मीद करते हैं आप चीज़ों को समझ गए होंगे। तो ये फॉर्म जो है आपको आ, जो है जून के एंड में मिल जाएगा, यानी आज से दस दिन बाद करीब करीब ये फॉर्म रिलीज़ हो जाएगा दो हज़ार चौबीस के लिए। और ये होगा सी पी नेट के नाम से, CPNET 2024 के नाम से होगा और ये जून के एंड में आएगा। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ CPNET 2023, ऐसे ही CPNET 2024 लिखा होगा और ये फॉर्म आ जाएगा जुलाई, ए, जून के एंड में। तो यानी करीब करीब आठ दस दिन, दस बारह दिन बचे हैं, इसके बाद ये फॉर्म आ जाएगा। जो लोग परीक्षा के माध्यम से जीएनएम और आ, करना चाहते हैं उनके लिए ये फॉर्म है। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।